मेरी खास बात क्या थी पता है अर्विन दरोडा यानि कि मेरी खास बात आपके A2 सर की खास बात ही यही थी कि मैंने अपने आपको कभी बांदा नहीं कि मैं सिर्फ यही काम कर सकता हूँ क्यों मैं कुछ भी कर सकता हूँ दुनिया में मैं जारू लगा सकता हूँ पोचा लग आज YouTube पे मुझे almost सारी चीज़े आती है, मैं अगर मेरे पास मेरा कोई employee बीमार हो जाए, तो वो काम मैं खुद भी कर सकता हूँ, मुझे thumbnail बनानी आती है, मुझे video edit करनी आती है, मुझे live stream करनी आती है, मुझे PPD बनानी आती है, पता है आज सबसे बड़ी problem क्या है, आज लोगों की सबसे बड़ी problem है, वो ये कहते है कि मुझे तो साहब यही काम आता है, इसके इलावा कुछ नहीं आता, मैंने, यानि कि आपके A2 सर ने, मैंने हमेशा यह सोचा कि skill skill होती है साहब सीखो, जिन्दगी में कभी काम आएगी, skill होती है साहब सीखो, जिन्दगी में कभी काम आएगी, मेरे पापा ने भी मुझे यही सिखाया कि हर चीज काम आती है, मैं आपको बता देता हूँ कि मैं एक बनिया परिवार में, अरोडा हूँ में, बनिया परिवार में पैदा हूँ और वो हमें रग-रग में सिखाया जाता है, हमें खून में सिखाया जाता है, कि किस तरह से पैसा कमाना और skill का मतलब या होता है, इसलिए मैंने अपने आपको सीखने से कभी रोका ही नहीं, और अगर आज मैं कहीं फ़ज़ा हूँ ना, तो मुझे पता है उस situation से कैसे निकलना है, इसलिए आज मैं इतना खाम को पाया, इसलिए मैं आज इतना समझ पाया, इसलिए आज मैं यहां पर पहुँच पाया, और आज मैं आप लोगों को कहता हूँ कि आज वक्त अपनी सोच को बदल लेगा और अपने आप से ये कहने का भी काम चोटा बड़ा नहीं होता सबसे पहले नंबर दो कि मुझे सिर्फ इतना ही आता है या मैं यही कर सकता हूँ ये आपकी प्रोग्रेस को रोपता है और आप समझ लीजिए कि वक्त एक जैसा नहीं होता कोरोना ने सबको शकल दिखा दी आप खुद बताओ कि क्या ये सच बात नहीं है कोरोना ने सबको शकल दिखा दी क्या ये सच बात नहीं है आपके सामने बहुत सरे लोगों की जॉब गई होंगी इन फैक्ट आपने भी इस चीज़ को फील किया होगा कि हाँ यार कोरोना की वज़े से मेरी जॉब चलीगी अगर मैं थोड़ा समझदार होता या मैंने अपने अंदर एक स्किल पैदा कर ली होती शायद मैं आज घर पे बैठ के कमा रहा होता